नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग दोस्तों देख पा रहे होंगे, हमारा fitter सेमेस्टर फोर यानी कि second year का ये हमारा निम्मी का पीडीएफ है, जिसमें हम लोग मॉड्यूल फोर जो है हमारा preventive maintenance को कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने पिछले वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर हमने प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, आप वहाँ से पिछला वीडियो देख सकते हैं। ठीक, तो इस वीडियो हम लोग उसके आगे का स्टार्ट करेंगे। preventive maintenance एक सौ इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर, what is the system of lubrication. ये जो आपको चित्र दिख रहा है लुब्रिकेशन का, ये कौन सा सिस्टम है या प्रणाली है? तो देखिए लुब्रिकेशन की ये जो प्रणाली है, वीक फीड है, रिंग आयलिंग है, स्प्लैश सिस्टम है, मैनुअल स्क्रू डाउन सिस्टम है। तो देखिए ये जो हमारा लुब्रिकेशन ऑफ सिस्टम है, ठीक, तो ये कहलाता है दोस्तों हमारा रिंग ऑयलिंग। तो रिंग ऑयलिंग यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक, तो एक सौ इक्यानवे का बी हो गया। एक सौ बानवे नंबर क्वेश्चन है, what is the property of lubricant that can withstand high pressure or load. स्नेहक के उस गुण का नाम क्या है जो उच्च दबाव या भार सहन कर सकता है? ऑयलनेस, विस्कोसिटी, फायर पॉइंट और है फ्लैश पॉइंट। देखिए स्नेहक के उस गुण का नाम जो उच्च दबाव या भार सहन कर सकता है वो हमारा कहलाता है दोस्तों विस्कोसिटी, यानी कि सयानता कहलाता है। एक सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, what is the flash point of general purpose machinery oil. सामान्य प्रयोजन वाली मशीन तेल का फ्लैश बिंदु क्या है? देखिए सामान्य प्रयोजन वाली मशीनरी तेल का जो फ्लैश पॉइंट होता है वह होता है दोस्तों एक सौ साठ डिग्री सेल्सियस। तो एक सौ तिरानवे का ही आंसर करेक्ट हो जाएगा, एक सौ साठ डिग्री सेल्सियस। देखिए यहाँ पर कह रहा है what is the name of the clutch. चित्र में ये जो आपको क्लच दिख रहा है ये हमारा किस प्रकार का क्लच है? तो ये हमारा कहलाता है दोस्तों डाग क्लच। तो डाग क्लच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर एक सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर what is the name of the lubrication system. ये जो आपको लुब्रिकेशन सिस्टम दिख रहा है ये हमारा किस प्रकार का लुब्रिकेशन सिस्टम है? तो ये कहलाता है दोस्तों हमारा स्प्लैश लुब्रिकेटिंग। तो स्प्लैश लुब्रिकेटिंग का ये हमारा फिगर है। एक सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the clutch. ये जो चित्र में आपको क्लच दिख रही है किस प्रकार का क्लच है? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन है air clutch, multiplate, cone clutch, over riding clutch. तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है हमारा, ये है हमारा एयर क्लच। ठीक, तो यहाँ पर एयर क्लच करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए एक सौ संतानवे नंबर क्वेश्चन है, what is the main advantage of toothed chain drive. दांतेदार चैन ड्राइव का मुख्य लाभ क्या है? Increase the tension chain drive, provide Noiseless and uniform drive, efficient between shaft in short distance, provide high sorry provide high speed low torque transmission. यानी कि दांतेदार चैन ड्राइव का मुख्य लाभ क्या होता है? तो देखिए दांतेदार चैन ड्राइव का जो मुख्य लाभ होता है वो रहता है कि provide noiseless and uniform drive, यानी कि शांत और यूनिफॉर्म ड्राइव प्रदान करता है जो दांतेदार चैन ड्राइव होता है। ठीक, एक सौ अंठानवे नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है what is the ratio of soluble oil added in the water to get non corrosive effect. गैर संक्षारण प्रभाव प्राप्त करने के लिए पानी में घुलनशील तेल का अनुपात क्या होता है? तो देखिए गैर संक्षारण प्रभाव प्राप्त करने के लिए पानी में जो घुलनशील तेल का अनुपात होता है वो रहता है हमारा zero point zero five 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 five. ठीक, एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है what is the system of lubrications. ये स्नेहन की प्रणाली कौन सी है? ऑप्शन है wick feed, splash feed, ring oiling feed, इसके बाद हैंड प्रेशर फीड। तो देखिए दोस्तों निम्मी ने जो इसका आंसर प्रोवाइड किया है उसे प्रोवाइड किया है स्प्लैश फीड, जो कि आपका ये गलत है। स्प्लैश फीड ये नहीं होता है, ये जो आपका फिगर है ये आपका दिया गया है वीक फीड का। ठीक, तो वीक फीड का ये हमारा फिगर है, लेकिन निम्मी ने क्या दिया है इसको, निम्मी ने दिया है स्प्लैश फीड। ठीक, जबकि स्प्लैश फीड का ये फिगर नहीं है, ये हमारा वीक फीड का है। ठीक, अगर स्प्लैश फीड का अगर बात करेंगे दोस्तों तो देखिए आपका जो स्प्लैश फीड का फिगर है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ये जो यहाँ पर दिया गया है ये हमारा देखिए स्प्लैश फीड का फिगर है, तो ये हमारा स्प्लैश फीड का फिगर है। ठीक, तो इसे आप लोग याद रखिएगा। और ये जो हमारा फिगर था ये जो क्वेश्चन में था जिसे कि निम्मी ने गलत प्रोवाइड किया, ठीक, तो स्प्लैश फीड ये नहीं है, ये आपका वीक फीड का फिगर है, इसे आप लोग याद रखिएगा। 200 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर है what is the purpose of using lubricants. स्नेहक का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? देखिए स्नेहक का यूज करने का जो मेन उद्देश्य है दोस्तों वो है हमारा कि प्रिवेंट वियर, घिसने से रोकें। तो 200 का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है हमारा, कह रहा how the low speed gear is lubricated, यानी कि कम गति वाले गियर को कैसे स्नेहित किया जाता है। तो देखिए कम गति वाले गियर को जो स्नेहित किया जाता है वो किया जाता है कि oil can type और ब्रूस, ऑयल कैन प्रकार या ब्रश से। ठीक, तो 201 का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 202 नंबर का question, what is the symbol mark as the X. X के रूप में ये जो आपको सिंबल दिख रहा है ये हमारा कौन सा सिंबल है? तो देखिए दोस्तों ये जो है हमारा ये कहलाता है दोस्तों हमारा मंथली का। ठीक, तो मंथली यानी महीने का ये सिंबल है। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अगला क्वेश्चन 203 नंबर का, what is the property of the lubricant that the vapour is given off from the oil. What is the property of the lubricant that the vapour is given off from the oil. वही सेम चीज लिख दिया है, ठीक। लेकिन यहाँ पर देखिए ये जो होगा आपका उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका स्प्लैश पॉइंट। तो फ्लैश पॉइंट यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर 204 नंबर का क्वेश्चन है, करे ये रख रख ये रख रखाव प्रतीक की फ्रीक्वेंसी क्या है, what is the frequency of maintenance symbol. तो मेंटेनेंस सिंबल के ये जो प्रकार है या सिंबल है, ये हमारा सिंबल है दोस्तों वीकली का, यानी कि साप्ताहिक का है, ठीक। अगला है कि 205 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, what is the name of the tooth type lock washer. Tooth type lock washer का नाम क्या है? तो ये ऑप्शन है internal type, external type, counter sink type और इंटरनल एंड एक्सटर्नल टाइप। देखिए टूथ टाइप लॉक वाशर का जो ये फिगर है दोस्तों, ये हमारा है एक्सटर्नल टाइप का, बाहरी प्रकार का है, ठीक। 206 नंबर क्वेश्चन है, which system the weak feed lubrication is categorised. Weak feed स्नेहन किस प्रणाली के अंतर्गत कैटेगराइज्ड होता है? तो ये होता है दोस्तों आपका ग्रेविटी फीड के अंतर्गत, गुरुत्वाकर्षण फीड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 207 नंबर क्वेश्चन है, what is the frequency of maintenance symbol. रखरखाव प्रतीक की फ्रीक्वेंसी क्या है? तो देखिए ये जो आपका प्रतीक है दोस्तों, ये हमारा कहलाता है डेली का, यानी कि रोज का है। अब देखिए यहाँ पर 208 नंबर क्वेश्चन है, which property states that the temperature of the lubricant is able to flow freely while poured. कौन सी गुण यह बताता है कि स्नेहन का तापमान डालते समय स्वतंत्र रूप से प्रवाह करने में सक्षम है? तो ये रहता है दोस्तों हमारा पोर पॉइंट। तो पोर पॉइंट यहाँ पर हमारा 208 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 209 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the clutch. ये जो चित्र में आपको क्लच दिख रही है किस प्रकार का क्लच है? तो दोस्तों ये जो हमारा क्लच है ये हमारा कहलाता है सेंट्रीफ्यूगल क्लच, ठीक। तो सेंट्रीफ्यूगल क्लच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 210 नंबर क्वेश्चन है, what is the use of lubricant. स्नेहन का उपयोग क्या है? इंक्रीज फ्रिक्शन, घर्षण को बढ़ाना, improved machine efficiency, increase the loading capacity और increase the speed moving element, गतिमान तत्व को बढ़ाना। तो देखिए स्नेहन का जो उपयोग होता है दोस्तों वो रहता है कि इम्प्रूव द मशीन एफिशिएंसी, तो मशीन बेहतर मशीन दक्षता यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। 212 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है what is the name of the clutch.
क्लच का नाम क्या है? Dog clutch, cone clutch, air clutch, centrifugal clutch. तो चित्र में ये जो आपको क्लच दिख रहा है दोस्तों, ये हमारा क्लच है कोन क्लच का, ठीक। तो कोन क्लच यहाँ पर 212 का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 213 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the sprocket mark as the X. X के रूप में चिन्हित स्प्रोकेट का नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पर ये जो आपको स्प्रोकेट दिख रहा है ये हमारा किस प्रकार का स्प्रोकेट है? तो ये हमारा जाकी स्प्रोकेट है, ठीक। अब 214 नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर कह रहा है what is the name of the part mark as the X. X के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? तो देखिए दोस्तों ये जो हमारा यक्स पार्ट है, यहाँ पर यक्स वाला जो भाग दिखाया गया है ये कहलाता है दोस्तों हमारा सेंट्रीफ्यूगल वेट। तो सेंट्रीफ्यूगल वेट का वो सिंबल है, ठीक। 215 नंबर क्वेश्चन है, what is the method of lubrication, यानी कि स्नेहन की विधि क्या है? तो देखिए यहाँ पर ये जो आपको स्नेहन की विधि दिख रही है, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ से डाला जा रहा है। तो ये जो स्नेहन की विधि है, ऑप्शन है oil pump method, gravity method, splash method, oil can method. तो यहाँ पर दोस्तों ये जो हमारी विधि कहलाती है, ये कहलाता है oil can method, oil gun method, ये आपका गन रहेगा, ऑयल गन मेथड है ये, ठीक। तो यहाँ पर दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 215 का डी आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑयल गन विधि। देखिए 216 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर कह रहे हैं which coolant oil is emulsified with water. कौन सा शीतलक तेल पानी के साथ इमल्सिफाइड होता है? Soluble oil, kerosene, mineral oil, lard oil. तो देखिए जो शीतलक तेल पानी के साथ इमल्सिफाइड होता है वो रहता है दोस्तों हमारा सॉल्युबल ऑयल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर एक करेक्ट हो जाएगा। अब है अगला क्वेश्चन 217 नंबर का, what is the colour of soluble oil mixed with the water. Soluble तेल का रंग कौन सा होता है जिसे पानी से मिलाया जाता है? व्हाइट, ब्लू, येलो और है वायलेट। तो सॉल्युबल तेल का रंग कैसा होता है जिसे पानी से मिलाया जाता है? तो वो रहता है दोस्तों हमारा व्हाइट यानी कि सफ़ेद। अब देखिए 218 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है which cutting fluid is used for threading in general purpose steel. तो समान प्रयोजन के स्टील में थ्रेडिंग के लिए किस तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है? Soluble oil, lard oil, kerosene, dry. तो समान प्रयोजन के स्टील में थ्रेडिंग के लिए जिस तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है वो रहता है हमारा लॉर्ड ऑयल। तो लॉर्ड ऑयल यहाँ पर 218 का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा।
219 नंबर क्वेश्चन है, which cutting fluid is used for heavy duty machine with less cutting speed. कम काटने की गति वाले हैवी ड्यूटी मशीन के लिए किस कटिंग तरल का उपयोग किया जाता है? Synthetic fluid, straight mineral oil, fatty oil, soluble oil. तो कम काटने की गति वाले हैवी ड्यूटी मशीन के लिए जिस कटिंग तरल का उपयोग किया जाता है वह रहता है हमारा फैटी ऑयल, यानी कि वसायुक्त तेल। तो 219 का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 220 नंबर क्वेश्चन है, which type of lock washer used with flat और oval type head screw. Flat या ओवल टाइप हेड स्क्रू के साथ किस प्रकार के लॉक वाशर का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है एक्सटर्नल, इंटरनल। तो देखिए दोस्तों, फ्लैट या ओवर ओवल लो टाइप, फ्लैट या ओवल टाइप हेड स्क्रू के साथ जिस प्रकार का हम लोग लॉक वाशर का यूज करते हैं दोस्तों, वो हमारा रहता है काउंटर संक टाइप का। ठीक, तो काउंटर संक यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 221 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर कह रहा है which is the property of the oil catch fire and continuous to be in the flame. तेल का वह कौन सा गुण जो आग पकड़ता है और लगातार जलती रहती है? Flash point, fire point, pour point, oiliness. तो देखिए तेल का वह गुण जो आग पकड़ता है और लगातार जलता रहता है वह फायर पॉइंट कहलाता है। तो 221 का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 222 number question, which cutting fluid is used for turning copper. तांबा को टर्न करने के लिए किस तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है? Kerosene, mineral oil, soluble oil, lard oil. तो तांबा को टर्न करने के लिए जिस प्रकार के हम लोग तरल पदार्थ का उपयोग करते हैं वो हमारा रहता है सोलुबल ऑयल। तो सोलुबल ऑयल यहाँ पर 222 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 223 नंबर क्वेश्चन है, which type of clutch is used for machine tools to connect transmission gear box in driving motor. Driving motor में ट्रांसमिशन गियर बॉक्स को जोड़ने हेतु मशीन टूल्स के लिए किस प्रकार के क्लच का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए यूज किया जाता है दोस्तों आपको मल्टीपल क्लच का यूज। तो मल्टीपल क्लच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 224 नंबर क्वेश्चन है, which cutting oil is used in automatic lathe. Automatic lathe में कौन सा कटिंग ऑयल इस्तेमाल किया जाता है? Soluble oil, fatty oil, compound और ब्लेंडेड, ब्लेंडेड ऑयल, और इसके बाद है स्टेट मिनरल ऑयल। तो देखिए ऑटोमेटिक लेथ में जो कटिंग ऑयल इस्तेमाल हम लोग करते हैं वो रहता है हमारा कंपाउंडेड या ब्लेंडेड ऑयल। तो मिश्रित या ब्लेंडेड तेल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, तो दोस्तों यहाँ पर हमारा क्वेश्चन जो था ये हमारा ख़त्म होता है preventive maintenance से। ठीक, अगला जो रहेगा हमारा चैप्टर दोस्तों वो रहेगा हमारा इरिक्शन एंड टेस्टिंग से, तो उसे आप लोग देखना मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.